ओ भाई, ये देख सकते हैं आप, मेरा प्रिंटर हंड्रेड परसेंट सही हो चुका है, जो बीच में स्पेसिंग आती है प्रिंट के टाइम पर। तो आपको मैं पहला प्रिंट भी दिखा देता हूँ, जो आप देख सकते हैं पहले कैसे निकलता था और अभी मैंने इसको जब फिक्स कर लिया है तो ये कैसे निकलता है। Welcome to online tech study YouTube channel और आज हम आपको सिखाएंगे कि आपका अगर प्रिंटर आपके मैटर को छोड़ छोड़ कर प्रिंट करता है तो उसे आप कैसे सही करेंगे। फ़िलहाल मेरे पास epson L three sixty printer है और इसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि आपका अगर फ़ोटो है कोई, अगर आप प्रिंट करते हैं और उसमें लाइनिंग आ जाती है, यानी कि वो छोड़ छोड़ कर प्रिंट करता है, तो वो कैसे सही करेंगे। गाइस, अगर मेरे प्रिंटर जैसी प्रॉब्लम आपके प्रिंटर में भी है तो आप बड़ी ही आसानी से फ्री में घर बैठे इसे सही कर पाएंगे। आप पूरा वीडियो देखिए, आपको पूरा मैं समझाने की कोशिश करूंगा, आप एकदम सेटिस्फाइड हो जाएंगे और आपको ये विश्वास दिलाऊंगा कि आप अपने हाथ से उसे सही कर सकते हैं। कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा कि प्रिंटर में एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है। इसके लिए यहाँ पर देखिए ब्लैंक पेपर लगे हुए हैं और यहाँ पर मेरे पास अभी कुछ प्रिंट करने के लिए नहीं है, तो मेरे पास एक टेबल कैलेंडर पड़ा हुआ है, इसमें एक सीनरी बनी हुई है, मैं इसको आपको प्रिंट करके दिखाऊंगा। आप ये एक कंटेंट देखिए कि यहाँ पर कैसे प्रिंट करता है ये प्रिंटर और आपको प्रॉब्लम समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने इसे रखा और प्रिंट पर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा प्रिंट निकल रहा है। तो गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं असल में प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। यहाँ पर जो कंटेंट है, हमारा मैटर है, वो छोड़ छोड़ कर प्रिंट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ तो समझ में आती है कि ये इंक की फॉल्ट नहीं है। इंक की फॉल्ट होती तो ये लाइनिंग्स नहीं बनती, मतलब कि हल्का प्रिंट हो जाता, कहीं पर ज़्यादा स्याही हो जाती, कहीं कम हो जाती। बट यहाँ पर बीच में स्पेसिंग है, ठीक है। तो ये स्पेसिंग का मतलब अंदर का जो नोजल स्पेसिंग है वो गड़बड़ है, अंदर की सेटिंग गड़बड़ है, तो उससे हम बहुत ही आसानी से सॉल्व करेंगे। गाइज, इन छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स को लेकर आप परेशान बिल्कुल मत हुआ करिए। आप सिंपल आइए online tech study YouTube channel पर, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मेरे चैनल पर मिल जाए। अगर नहीं है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। और गाइस, इतनी छोटी सी प्रॉब्लम के लिए अगर आप सर्विस सेंटर जाते हैं, अगर रिपेयर शॉप पे जाते हैं, तो वो भी आजकल के समय में, तो हो सकता है वो आपसे ये कह दे कि
तो भोसड़ी के तुम इसके लिए हमारे दरवाजे पे चले आए।
<laughs> गाइस, मैं मजाक कर रहा था, दुकानदार ऐसा क्यों कहेगा, उसका तो फ़ायदा ही है। खैर चलिए देखते हैं इसे कैसे फिक्स करना है। तो सबसे पहले आप अपने प्रिंटर का पावर बटन ऑफ कर दीजिए। देखिए यहाँ पर लाइट जो है ये ब्लिंक ना हो, पूरी तरीके से बंद हो जानी चाहिए।
अब आपको अगेन ओपन करना है, लेकिन पावर बटन से नहीं, आप पावर बटन और कलर जो प्रिंट वाला ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पर जो बटन आता है, एक कलर होता है और एक पावर, ठीक है, इन दोनों को एक साथ आपको प्रेस करना है, वो भी पंद्रह सेकेंड तक। तो यहाँ पर हम इसे प्रेस करेंगे और आपको सेम ऐसे ही करना है। तो पाँच सेकेंड हो चुके हैं और दस सेकेंड बचे हैं। अरे कोई गिन लो यार।
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
अब आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब ये ऑटोमेटिकली सही होने के लिए रेडी हो चुका है और आपको कुछ नहीं करना, ये आपने आपको खुद से सही कर लेगा, ठीक है। अब स्टेप टू में आपको दिखाते हैं, आपको पूरी प्रोसेस देखनी है ध्यान से कि कैसे कैसे आपने आपको सही करता है, ठीक है। मैं बहुत सारा टाइम यहाँ पर स्किप करूँगा और ये दस पंद्रह मिनट तक इसमें लग जाते हैं, तो मैं बहुत सारा टाइम काट दूँगा, ठीक है, इतना तो आप बैठ नहीं सकते। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है वो आप देखिए। यहाँ पर एक बटन आपको दिख रहा है रीसेट वाला, जो राइट साइड में दिया हुआ है। इस बटन को पाँच सेकंड तक आपको प्रेस करके रखना है, फिर आपकी प्रोसेस शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर ये मैं एक, दो, तीन, चार और पाँच, बस यहाँ पर प्रोसेस शुरू हो चुकी है। आपको आवाज़ आने लगी होगी। तो मैं आपको यहाँ पर मेन मेन इसकी सेटिंग दिखा देता हूँ कैसे कैसे अपने आप को सही करता है। और जो बीच में नोजल स्पेसिंग वगैरह होता है वो एकदम सही हो जाएगा, आपका प्रिंटर एकदम रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसे ध्यान से देखिए। और गाइस ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आपके प्रिंटर में जो प्रोसेस चल रही है ये कंप्लीट कब होगी, ये कैसे पता करें, और आपका प्रिंट प्रिंट करने के लिए रेडी है ये कैसे पता करें। गाइस यहाँ पर बेसिकली आप जो पावर बटन पे ब्लिंक करती हुई लाइट देख रहे हैं, ये जब ब्लिंक करना बंद कर देगी, मतलब ये कंटिन्यू जब जलने लगेगी, तब आपको समझ जाना है कि आपका प्रिंटर की जो प्रोसेस चल रही है वो कंप्लीट हो चुकी है और आप आपका प्रिंटर रेडी है कोई भी प्रिंट निकालने के लिए। तो यहाँ पर हम इंतज़ार करेंगे तब तक जब तक ये प्रोसेस पूरी नहीं हो जाती। तो मैं यहाँ पर टाइम को स्किप करता हूँ।
ओके गाइस, तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पावर बटन वाली लाइट है वो कंटिन्यू जलने लगी है और हमारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि हमारा प्रिंटर जो है वो सही हो चुका है। और वो हम अभी चेक भी कर लेंगे एक प्रिंट निकाल करके। तो इसके लिए यहाँ पर मैं प्रिंट वाला बटन प्रेस करता हूँ और ये रहा मेरा प्रिंट निकलना शुरू हो चुका है। अरे निकल निकल नहीं, बेइज्जती हो जाएगी। ओ भाई, ये देख सकते हैं आप कि मेरा प्रिंट जो है वो एकदम बेहतरीन आया है और मेरा प्रिंटर हंड्रेड परसेंट सही हो चुका है। इस वीडियो के माध्यम से आपने सीख लिया होगा कि ये प्रॉब्लम कैसे हम फिक्स करेंगे जो बीच में स्पेसिंग आती है प्रिंट के टाइम पर। तो आपको मैं पहला प्रिंट भी दिखा देता हूँ जो आप देख सकते हैं पहले कैसे निकलता था और अभी मैंने इसको जब फिक्स कर लिया है तो ये कैसे निकलता है। सो गाइस, ये हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन है और ये थी एक वीडियो। अगर आपको ये प्रोसेस समझ में आई है, आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और गाइस, ऐसे ही इम्पोर्टेंट मतलब कि अच्छे से अच्छा कंटेंट देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आपको टाइम पर वीडियो मिल सके। और गाइस, आपका अभी अगर कुछ सवाल है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं कोशिश करूंगा आपको जवाब देने की। चलिए मिलते हैं अगले एक नए प्रॉब्लम के नए सॉल्यूशन के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। देखते रहिए online tech study YouTube channel. धन्यवाद।